Welcome to my channel. आज का जो टॉपिक है वो है derivation of ideal gas equation. तो आज हम लोग प्रूफ करेंगे ideal gas equation क्या होता है, PV is equal to R T और PV is equal to N R T. तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक। तो यहाँ पे लिखा हुआ है according to kinetic gas equation. जैसा कि काइनेटिक गैस इक्वेशन आप लोग जानते हैं वो क्या होता है, वो होता है PV is equal to one upon three M N U square. जहाँ पे ये जो यू है वो क्या है, रूट मीन स्क्वायर वेलोसिटी है। अगर आपने काइनेटिक गैस इक्वेशन का वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके पहले वो देख लीजिए। वहाँ पे हमने इस इक्वेशन को प्रूव किया था PV is equal to one by three M N U square. Kinetic gas equation के थ्रू हम लोग प्रूफ करेंगे ideal gas equation को, जो है PV is equal to R T और PV is equal to N R T. तो यहाँ पे जैसा कि आप देख रहे हैं one by three M N U square है। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग को पता है काइनेटिक एनर्जी होता है half M V square. Normal kinetic energy जो होता है वो होता है हाफ एम वी स्क्वायर, लेकिन गैस के लिए जो काइनेटिक एनर्जी होता है वो होता है half M N U square. तो हम लोग क्या करते हैं, टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं, टू से ऊपर भी मल्टीप्लाई करेंगे और नीचे भी। तो जब टू से मल्टीप्लाई कर देते हैं तो हम लोग one by two M N U square को लिख सकते हैं काइनेटिक एनर्जी, क्योंकि यहाँ पे लिख दिया गया है kinetic energy is equal to half M N U square. ये है ऑफ the gas, gas का जो काइनेटिक एनर्जी होता है वो ये होता है। तो जब हम लोग half M N U square की जगह पे काइनेटिक एनर्जी लिखते हैं तो क्या होता है, P V is equal to यहाँ पे हो जाएगा two by three into kinetic energy. इसे इक्वेशन नंबर वन कंसिडर किया गया है। Then हम लोग क्या करते हैं, काइनेटिक थ्योरी ऑफ पॉस्टुलेट्स। अगर आपने पॉस्टुलेट्स वाला वीडियो नहीं देखा है तो प्लीज़ जाके आप देखिए, वहाँ पे हमने काइनेटिक थ्योरी ऑफ पॉस्टुलेट्स बताया। तो उनमें उस सारे पॉस्टुलेट्स में से एक पॉस्टुलेट्स जो है वो कहता है काइनेटिक एनर्जी जो होता है गैस का वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है एब्सोल्यूट टेम्परेचर का। तो इसी पॉस्टुलेट्स को हम लोग इस तरीके से लिख सकते हैं, kinetic energy is directly proportional to T. यहाँ पे लिख सकते हैं kinetic energy is directly proportional to T. तो अगर हम लोग ये प्रोपोर्शनल हटाएंगे तो कांस्टेंट स्मॉल के लेते हैं, तो जहाँ पे small K is equal to है प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट, तो हम लोग लिख सकते हैं kinetic energy is equal to small K T. अब हम लोग क्या करते हैं, काइनेटिक एनर्जी का जो वैल्यू आता है उसे हम लोग इक्वेशन नंबर वन में पुट करेंगे। तो जब हम लोग पुट करते हैं वैल्यू को तो क्या मिलता है, putting the value of kinetic energy in equation one we get P V is equal to two by three K T, क्योंकि काइनेटिक एनर्जी के जगह पे यहाँ पे काइनेटिक एनर्जी के जगह पे स्मॉल के और टी आएगा। तो इसी चीज़ को यहाँ पे लिखा गया है स्मॉल के और टी।
Here two by three is a constant quantity, क्योंकि टू बाई थ्री जो है वो कांस्टेंट वैल्यू है, के भी है जो प्रोपोर्शनलिटी कांस्टेंट है। तो हम लोग लिख सकते हैं टू बाई थ्री और के को एक साथ, दोनों कांस्टेंट को अगर एक साथ हम लोग लिखें तो हम लोग एक दूसरा कांस्टेंट आर लिख सकते हैं। टू बाई थ्री इंटू के को हम लोग दूसरे कांस्टेंट से रिप्लेस कर सकते हैं। तो हम लोग टू बाई थ्री के की जगह पे जब आर लिखेंगे तो इस इक्वेशन में जब वैल्यू पुट करेंगे तो क्या आ जाएगा, P V is equal to R T, क्योंकि पी वी जो है पी वी होगा यहाँ पे तो पी वी है, और टू बाई थ्री के के जगह पे हम लोग कैपिटल आर लिखेंगे और जो टी था वो टी रहेगा। तो यहाँ पे हम लोग P V is equal to R T लिखेंगे, which is the equation of state for one mole of the ideal gas, जो कि one mole of ideal gas के लिए। जब हम लोग n number of mole use करेंगे तो क्या हो जाएगा, for n mole of gas P V is equal to N R T. यहाँ पे आर जो है वो आर यहाँ पे आप लिख सकते हैं, आर जो है R is equal to gas constant है और टी है जो टेम्परेचर है। तो, तो इस तरीके से आइडियल गैस जो इक्वेशन है वो यहाँ पे प्रूफ होता है। बहुत ही इजी डेरिवेशन है, बहुत ही सिंपल डेरिवेशन है। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगे तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.